नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 15 सितंबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, एडीज इजिप्ट मच्छर से निम्नलिखित में से कौन से वायरल रोग संचरित होते हैं? और यहाँ पर आपको पांच रोगों के नाम दिए गए हैं। तो यहाँ पर बात हो रहा है एडीज इजिप्ट मच्छर से फैलने वाले रोगों के बारे में। अगर हम इन मच्छरों की बात करें तो इन मच्छरों के द्वारा येलो फीवर, जिसे हम पीत ज्वर के नाम से जानते हैं, डेंगू, चिकनगुनिया और जीका बुखार संचरित किए जाते हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो पॉइंट नंबर टू है, जहां पर डेंगू का जिक्र किया गया है, वह इसके द्वारा फैलाया जाता है। उसी तरीके से पॉइंट नंबर थ्री जहां पर जीका बुखार का जिक्र है, उसे भी इनके द्वारा फैलाया जाता है। और यहाँ पर जो पॉइंट नंबर फाइव है, जहां पर लिखा हुआ है पीत ज्वर यानी कि येलो फीवर, इसे भी इन मच्छरों के द्वारा संचरित किया जाता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि टू, थ्री और फाइव। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आपको मिल जाएगा, जिसका शीर्षक है Gurugram sees spike in fever dengue cases, और इसी को आधार बना करके इस क्वेश्चन को आपके सामने रखा गया था। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क यानी कि एम एफ I N के संदर्भ में दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, यह गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों यानी कि एन बी एफ सी के रूप में कार्य करने वाले सूक्ष्म वित्त संस्थानों का एक संघ है। तो यहां पर चर्चा हो रहा है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क को लेकर के। अगर हम एम एफ I N की बात करें तो इसकी स्थापना 2009 में N B F C M F I यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के लिए एक उद्योग संघ के रूप में किया गया था। यानी कि ये हमारे देश में जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियां हैं और जो एम एफ आई है यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, उसके लिए एक संघ के रूप में काम करता है, जिसकी स्थापना 2009 में किया गया था। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन बिल्कुल सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा मान्यता प्राप्त है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। 2014 में एम एफ I N यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा N B F C M F I के लिए भारत के पहले स्वनियामक संगठन यानी कि एस आर ओ के रूप में मान्यता दिया गया था। यहां पर एस आर ओ का मतलब है सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि 2014 में इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा मान्यता भी दिया गया था। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन बिल्कुल सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा स्वनियामक संगठन यानी कि एस आर ओ का दर्जा प्राप्त करने वाला यह सूक्ष्म ऋण यानी कि माइक्रो लेंडिंग कारोबार के क्षेत्र में पहला संघ है। और यहां पर हमने अभी-अभी देखा कि 2014 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एम एफ को भारत के पहले स्वनियामक संगठन के रूप में मान्यता दिया गया था। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीसरा कथन भी बिल्कुल सही है, यानी कि यहाँ पर तीनों के तीनों कथन सही है। और इसके आधार पर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर तीनों के तीनों कथन सही हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क को लेकर के, और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है जिसका शीर्षक है micro finance loan roses 4.2% at June end, और ये बात एमएफआईएन के द्वारा कहा गया है। तो इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, उन्होंने वर्ष 1915 में प्रथम विश्व युद्ध के मध्य में काबुल में भारत की निर्वासित सरकार की स्थापना की, जिसने निर्वासन में भारत सरकार के रूप में कार्य किया। उन्हें लोकप्रिय रूप से आर्यन पेशवा के नाम से जाना जाता है और उन्हें वर्ष 1932 में नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था। यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त परिच्छेद में किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी के बारे में चर्चा किया जा रहा है, और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर हम ये पूरे स्टेटमेंट को पढ़ते हैं तो यहाँ पर जो पहला क्लू दिया गया है कि 1915 में इनके द्वारा काबुल में एक निर्वासित सरकार का गठन किया गया था, और यहाँ पर जो दूसरा इंपॉर्टेंट क्लू है वो ये है कि 1932 में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था। और ये दोनों बातें हैं वह राजा महेंद्र प्रताप सिंह की तरफ इशारा करती हैं। अगर हम राजा महेंद्र प्रताप सिंह की बात करें तो उन्होंने 1915 में अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में भारत का पहला निर्वासित सरकार का गठन भी किया था। 1932 में उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था और उनके कार्यों के कारण लोग उन्हें आर्यन पेशवा के नाम से जानते थे। यानी कि यहाँ पर राजा महेंद्र प्रताप सिंह की चर्चा हो रही है, यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इनसे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन सीरीज में आया है, जहां पर राजा महेंद्र प्रताप सिंह को लेकर के काफी चर्चा की गई है। आप इस न्यूज को जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, दिए गए कथनों में से कौन सा कथन गलत है। आपको यहाँ पर ध्यान देना है, आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन गलत है, और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच शून्य शुल्क व्यवस्था के साथ मुक्त व्यापार समझौता है। अगर हम भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच मुक्त व्यापार समझौते के बारे में बातें करें तो इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर कहा गया है कि एक नवंबर से भारत और United Kingdom free trade agreement के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर पहला कथन बिल्कुल गलत हो जाता है, क्योंकि यहां पर कहा गया है कि भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में पहले से ही एक मुक्त व्यापार समझौता मौजूद है, जो कि गलत है। यानी कि यहां पर पहला कथन बिल्कुल गलत है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, दोनों देशों ने हाल ही में नर्सिंग और वास्तुकला सेवाओं जैसी चुनिंदा सेवाओं में पारस्परिक मान्यता समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो यहाँ पर यह कथन भी गलत है। अगर हम इसी न्यूज को ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पर कहा गया है कि चूंकि इस समझौते के होने में कुछ देरी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर बातचीत 1 नवंबर से ही शुरू होगा, और इसको देखते हुए यहाँ पर यह कहा गया है कि भारत और यूके कुछ क्षेत्रों में जैसे नर्सिंग और वास्तुकला के जो क्षेत्र हैं वहां पर समझौता कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो कथन है उसमें कहा जा रहा है कि नर्सिंग और वास्तुकला सेवाओं जैसे चुनिंदा सेवाओं में पहले ही समझौता किया जा चुका है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर यह कहा गया है कि नर्सिंग और वास्तुकला सेवाओं में पहले समझौते किए जा सकते हैं, लेकिन अभी तक यह समझौता हुआ नहीं है, यानी कि यहाँ पर दूसरा कथन भी बिल्कुल गलत है। और इसके आधार पर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दोनों के दोनों कथन गलत हैं। तो इससे जुड़े हुए न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे, जहां पर इंडिया और यूके के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर के चर्चा किया गया है। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर 5 है, अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल-विध्वंशक किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? और यहां पर आपको 4 ऑप्शन दिए गए हैं। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर जो प्रथम मासिक पत्रिका जिसका नाम विटाल-विध्वंशक है उसे गोपाल बाबा वलंकर के द्वारा प्रकाशित किया गया था, यानी कि यहां पर जो क्वेश्चन नंबर 5 है उसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गोपाल बाबा वलंगकर। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं क्वाड के ऊपर, और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन सीरीज में आया है, जहां पर क्वाड को लेकर के सारी बातें बताई गई हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको आप लोग जरूर पढ़ेंगे। क्वाड अभी चर्चा में है और इससे जुड़ी सारी जानकारियां आपके पास होना चाहिए। अगर हम क्वाड के गठन की बात करें तो हिंद महासागर में जब सुनामी आया था उसके बाद भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के द्वारा आपदा राहत में एक दूसरे के सहयोग करने के लिए एक अनौपचारिक गठबंधन बनाया गया था। उस समय इसे क्वाड का नाम नहीं दिया गया था, लेकिन 2007 में जापान के उस समय के प्रधानमंत्री शिंजो अबे ने इस गठबंधन को क्वाड का नाम दिया। यानी कि भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के बीच में जो एक गठबंधन बनाया गया था हिंद महासागर में आई सुनामी के समय, उसे 2007 में एक नाम मिला जिसका नाम रखा गया क्वाड, यानी कि चतुर्भुज सुरक्षा वार्ता। लेकिन इसके बाद से ही क्वाड उस तरीके से फेमस नहीं हुआ। इन देशों के बीच में क्वाड को लेकर के बहुत ज्यादा गंभीरता नहीं दिखाई गई। और उसके बाद 2017 में जब चीन के द्वारा हिंद महासागर में अपनी मनमानी शुरू की गई, उसके बाद से ही क्वाड के महत्व को इन देशों के द्वारा समझा गया।
मार्च 2021 में क्वाड नेताओं के बीच में एक वर्चुअल मीटिंग हुआ और इसके बाद में the spirit of the Quad शीर्षक से एक संयुक्त बयान जारी किया गया और इसी में क्वाड के सामूहिक दृष्टिकोण और उसके उद्देश्यों को रेखांकित किया गया। तो एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट क्वाड को लेकर के यहाँ पर सामने आया। अगर हम इसके उद्देश्यों के बारे में चर्चा करें तो यहाँ पर कहा गया है कि यह जो गठबंधन है उसका प्राथमिक उद्देश्य समुद्री सुरक्षा, कोविड 19 संकट का मुकाबला करना, विशेष रूप से वैक्सीन कूटनीति, जलवायु परिवर्तन के जोखिम को संबोधित करना और इस क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देने के साथ-साथ किस तरीके से पारिस्थितिक तंत्र को मजबूत किया जा सकता है, इस पर ये सारे देश काम करेंगे। तो इन उद्देश्यों की चर्चा स्पिरिट ऑफ क्वाड में किया गया है। यहाँ पर यह भी बात सामने आया है कि क्वाड के जो मेंबर हैं उनके द्वारा इसे बढ़ाने का भी प्रयास किया जा रहा है और इस गठबंधन में दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड और वियतनाम को शामिल करने के ऊपर भी चर्चा हो रही है, जिसको हम क्वाड प्लस के नाम से जानेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट गठबंधन ये बन चुका है, जिसकी मीटिंग अभी अमेरिका के राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जा रहा है, जहां पर इन चारों देशों के जो राष्ट्राध्यक्ष है वो भाग लेने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े हुए हैं, आप इन टॉपिक्स को रिवाइज कर लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।